हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजिर हूं। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा nurokind lc tablet के बारे में। nurokind lc tablet को किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है, कैसे इसे लेना होता है, क्या इसके benefits होते हैं, क्या इसके side effects होते हैं, ये सारी जानकारी आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में दूंगा। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। nurokind lc tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से जिन लोगों के नसों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है या फिर उनके तलवों में या हाथ के हथेलियों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है या चुभन होती है, ऐसी कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा ये और भी कई प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है जो मैं आपको आगे बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि इस दवा को किन्हें नहीं लेना चाहिए। तो आप लोग बने रहिए वीडियो में। फिलहाल मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग, आप स्क्रीन पर देख रहे होगे nurokind lc tablet. यह एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है और इस एक स्ट्रिप में पंद्रह टैबलेट होती हैं और इस पंद्रह टैबलेट का जो प्राइस है वो है दो सौ पच्चीस रुपये, यानी two hundred twenty five rupees only. Company इसे बनाती है मैनकाइंड फार्मा, जो कि बहुत ही अच्छी कंपनी है। और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है L carnitine, L tartrate, mecobalamin and folic acid. इन दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है और ये दवा सबसे ज़्यादा मेडिकल स्टोर पे डॉक्टर द्वारा लिखे जाने के बाद बिकती है। ये दवा बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर इसे नोट डाउन करके ज़रूर रखें। ये दवा बहुत काम की दवा है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है। जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जिन लोगों के हथेलियों और तलवों में बहुत ज़्यादा जलन और दर्द होता है और चुभन होता है, इस कंडीशन में इसे यूज़ किया जाता है। और पैर के नसों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, इस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जो ये प्रॉब्लम्स में यूज़ होता है वो मैं आपको बताता हूँ। अगर किसी के शरीर में खून की कमी हो गई है तो खून की कमी को पूरा करने के लिए भी इसे यूज़ किया जाता है, या फिर किसी के शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो गई है, विटामिन्स की कमी हो गई है, तो उनको पूर्ति करने के लिए भी इसे यूज़ किया जाता है। कई बार इसे घुटनों के दर्द में भी दिया जाता है और जिन लोगों को डायबिटीज़ होती है और डायबिटीज़ के कारण उनके न्यूरोपैथी दर्द होता है, यानी कि नसों में दर्द होता है, ऐसी प्रॉब्लम्स में भी इसे यूज़ किया जाता है। इन सारी प्रॉब्लम्स में इसके ज़बरदस्त benefits देखे जाते हैं और इसी कंडीशन में इसे सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इस दवा को किन्हें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो लोग बहुत ज़्यादा शराब का सेवन करते हैं और जिस समय पे दवा लेनी है उस समय पे भी शराब का सेवन कर रखा है, उस दौरान इस दवा को नहीं देना है। और जिन बच्चों की उम्र तेरह साल से कम है उन बच्चों को भी ये दवा नहीं देनी है।
अब चलिए जानते हैं कि इस दवा को लेना कैसे होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। दोस्तों, इस टैबलेट को सिर्फ आपको पूरे दिन में एक टैबलेट लेनी है, चाहे आप रात में ले लीजिए चाहे आप सुबह ले लीजिए। कोशिश करिए कि अगर रात में आप लेते हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। रात में खाना खाने के बाद सोने से पहले पानी या दूध के साथ एक टैबलेट आप ले सकते हो। इस तरीके से इसे यूज़ किया जाता है। चलिए अब जानते हैं इसके क्या साइड इफेक्ट देखे जा सकते हैं जब आप इस दवा को लेते हो तो। लेने के बाद आपको दस्त लग जाए तो समझ लीजिए कि ये दवा आपको सूट नहीं हो रहा है, या फिर आपको बहुत ज़्यादा खुजली होने लगे, शरीर पे चकते पड़ने लगे, दाने होने लगे, तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपको उल्टी समन या उल्टी होने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। बहुत लोगों को सिर में दर्द होता है और भूख भी नहीं लगती है, तो जो ये सिम्टम्स हैं, ये सारे लक्षण ये होते हैं कि आपको ये दवा सूट नहीं हो रही है। और जब ये दवा सूट ना हो तो इस दवा को रोक दे और अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर मिले। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.